सो जिस वीडियो का हम सबको बहुत बेसब्री से इंतजार था वो वीडियो आ गई है। That is important question of the MAPC 013, right. Short में वीडियो करेंगे, जल्दी करेंगे। I know आप लोगों के पेपर चल रहे हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको पता है और मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। हर एक क्वेश्चन यहाँ पर 2+ मैक्सिमम या आप कह सकते हैं 5 बार से ज़्यादा कोई क्वेश्चन नहीं आ रखा है और मिनिमम हमने क्वेश्चन लिए है 2+ या 3+। 2+ वो क्वेश्चन लिए जो मेरे को लगता है कि उनका सिग्निफिकेंस आपको आज नहीं तो कल पड़ेगा। अदरवाइज सारे क्वेश्चन जो 3 बार से ज़्यादा आपके प्रीवियस ईयर पेपर में आ रखी हैं वो क्वेश्चंस को हमने यहाँ पर क्या करा है, सेलेक्ट करा है। तो विदाउट फर्दर वेस्टिंग टाइम आइए let's get started. अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए सेक्शन ए में हमने कुछ क्वेश्चंस रखे हैं, पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ, राइट। देखिए कभी भी याद रखिए जब हम काउंसलिंग की बात करते हैं या फिर ये थेरेपीज की जो हम बात करते हैं, राइट, थेरेपीज में कभी भी कोई चीज़ गलत नहीं होती है, इन चीज़ का हमेशा याद रखना, राइट। It may possible कि एक चीज़ के, जैसे कि अगर मैं बात करूं कि किसी को डिप्रेशन है तो राइट, it may possible कि depression might be because of the financial situation, might be because of the girlfriend और boyfriend situation, might be because of the family situation, right. तो उसके बहुत सारे कॉजेस हो सकते हैं। तो there is no answer when you are writing therapies, right, but there are some general principles, there are some general steps that you have to follow, okay. Now questions की बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका what do you understand by the object relation theory. ये क्वेश्चन आपसे 3 मार्क्स में, आपसे 6 मार्क्स में, आपसे 10 मार्क्स में, हर जगह ये क्वेश्चन पूछा गया हुआ है। What do you mean by the object relation theory, discuss its application in the psychotherapeutic process, right. ये फर्स्ट क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, देखिए सीबीटी, चाहे आप काउंसलिंग कर रहे हो, ये काउंसलिंग का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What do you mean by the CBT। अब सीबीटी के अंदर आपका एक एबीसी मॉडल आ जाता है, ये मॉडल भी आपसे बहुत बार पूछा गया हुआ है। इसी से रिलेटेड आपकी आरईबीटी भी होती है, रेशनल इमोटिव बिहेवियर थेरेपी, वो भी आपसे पूछ रखी है। That means आपसे अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, कोर पार्ट की बात करूँ, तो यहाँ पर आपकी जो बेसिक थेरेपीज हैं, राइट, अगर आप मेरी काउंसलिंग की वीडियो भी देखना चाहें तो वो उनको देख सकते हैं, उसमें भी आपको बहुत सारी चीज़ें और बल्कि वहां से आपको बेटर क्लेरिफिकेशन मिल सकती है, राइट। आपको 199 के प्रीमियम में मिल जाएगी। देखिए टाइम कम है, मैं किसी को सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप 199 लीजिए या मत लीजिए, this is your call, okay. क्योंकि it might possible कि मैं वीडियोस नहीं डाल पाता हूं क्योंकि मेरे पे और भी अदर स्टफ्स होते हैं काम करने के लिए, right. It's not like that कि मैं आपके 199 रुपये लेके स्कैम कर रहा हूं या जस्ट मेरे को 199 चाहिए। ये 199 रुपये भी आपके यूट्यूब की तरफ से जाते हैं। किसी बच्चे को भी प्रॉब्लम इश्यू होती है तो ऐसे नहीं कई बच्चे मेरे फ़ोन करते हैं सर हम 199 पे करते, नहीं, ये सारे पैसे आपके यूट्यूब को जाते हैं, ओके। तो मेरे लिए नहीं है ये सारी चीज़ें, ये सिर्फ और सिर्फ मैं आपके लिए डालता हूँ, राइट। It may possible कि अगर यूट्यूब मेरे को कहता तो मैं और इसको लो रेट पर कर देता, ओके। तो Apart from that कि ये आपकी चॉइस होगी कि आप लेना चाहें प्रीमियम या नहीं लेना चाहें। कम वीडियोस हैं I know, but जितनी भी I think वो हेल्प करेंगी 199 में, और भी शायद कुछ वीडियो आपको मिल जाएंगी। Whether you have to take the premium और not, it's your call. Okay, question number 3 की बात करते हैं। ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मेरे को लगा, क्वेश्चन नंबर 2 भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा है, राइट। देखिए ये बेसिक्स हैं आपके, बेसिक्स मतलब कि फाउंडेशन। जब हम बात करते हैं फ्रूड की, देखिए फ्रूड ने अनकॉन्शियस डिजायर की सबसे ज़्यादा बात करी थी, राइट, कि प्लेजर प्रिंसिपल पे ह्यूमन psychology वर्क करती है, कि जो उसमें उसको प्लेजर मिलने लग जाता है ह्यूमन को, चाहे वो गलत है चाहे वो सही है, वो काम करने लग जाता है। तो फ्रूड का क्वेश्चन it में पॉसिबल आज नहीं तो कल आपसे पूछा जाएगा, यहाँ नहीं तो इंटरव्यू में, इंटरव्यू में नहीं तो वाइवा में पूछा ही पूछा जाएगा, right. Different stage of the psychosexual development, ये क्वेश्चन सेकंड पार्ट आपका जो परसों नेट हुआ है 15 तारीख को, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछ रखा था, तो आप देख सकते हैं इसका इन्फ्लुएंस कितना ज्यादा है। Okay, give a historical overview of the development of the cognitive behaviour and the presence of the ABC model. अभी मैंने ABC model कहाँ बताया था? ABC model अगर आप देखोगे मैंने आपको यहाँ बताया CBT के अंदर, CBT के अंदर ही CBT this is cognitive behaviour therapy, यहाँ पर भी लिख रखा है, राइट। CBT के अंदर ही आपका क्या आता है, ABC model आता है। डिफाइन इंटरपर्सनल psychotherapy, ये मैंने आपको पहले भी करवा रखी है, फिर भी इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप यहाँ देख सकते हैं। Discuss their techniques, what is the contingency construction, discuss, explain the treatment and the principle and the intervention of the SFBT। SFBT means, देखिए इसे सॉल्यूशन फोकस थेरेपी भी कहते हैं, इसे सॉल्यूशन फोकस बेस्ड थेरेपी भी कहते हैं। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सॉल्यूशन पे फोकस रहती है सिर्फ और सिर्फ, ना ही उनके पास्ट डिलाइमा पे, राइट। प्रेजेंट पे हम फोकस करते हैं। बेस इसमें क्या रहता है सॉल्यूशन फोकस में, कि आपके जो गोल्स हैं वो मैटर करते हैं कि क्लाइंट के गोल्स क्या हैं, राइट। उन गोल्स को हम अचीव करने के लिए हम उनकी क्या करते हैं, थेरेपीज को लेते हैं। What is integrated psychotherapy? Discuss the different way of the psychotherapy integration, right? यहाँ पर ये क्वेश्चन भी मेरे को काफी ज्यादा लगा। अब देखिए यहाँ पर ये 9th question है, इस पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। ये कह रहा है discuss psychotherapy process of in AIDS, right. अब देखिए मैंने क्वेश्चन देखे हैं, एड्स की जगह आपको कोई सिंड्रोम दे सकता है, राइट, कोई डिसीज दे सकता है, कुछ और आपसे पूछ सकता है, आपको शिजोफ्रेनिया के बारे में पूछ सकता है, आपको बीपीडी बाइपोलर डिसऑर्डर के बारे में पूछ सकता है, आपको ADHD के बारे में पूछ सकता है। That means ये प्रोसेस तो यहाँ पर सेम रहेगा, लेकिन ये चीजें बदलती चली जाएंगी इस डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम। एक क्वेश्चन पक्का ही पक्का आएगा आपका, 10 मार्क्स में नहीं तो 6 मार्क्स में आएगा ही आएगा। ओके, PDF आपको TELEGRAM चैनल पे मिल जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब नहीं करा है सब्सक्राइब कर लीजिए, थोड़ा हमें भी मोटिवेशन मिल जाती है। नहीं करना चाहते तो भी कोई बात नहीं है, that is your call. Okay, section B की पे आ जाते हैं जल्दी से। देखिए section B, explain the nature and the process of the SFBT, द्वारा आया है, राइट। बहुत बार पूछा गया हुआ आपके 6 मार्क्स में भी, आपके 10 मार्क्स में भी पूछा गया हुआ है। डिफाइन कपल थेरेपी, देखिए कपल थेरेपी बहुत बार पूछा जाता है। कपल थेरेपी हो जाती है राइट। कई बार वो आपसे सेक्स काउंसलिंग भी पूछ लेता है, राइट, फैमिली थेरेपी भी आपसे पूछ लेता है। These are the different और the prominent therapies that I am talking about, right. आपसे फैमिली थेरेपी के बारे में भी पूछ लेता है। Discuss the various structure of the couple therapy. Mention the behaviour modification used to decrease undesired behaviour. देखिए यहाँ पर ये कहती है आपकी बिहेवियर मॉडिफिकेशन, या फिर आप इसे कह सकते हैं बिहेवियर मॉडिफिकेशन टेक्निक्स, राइट। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। इसकी तीन टेक्निक्स होती हैं, I hope आपने पढ़ा हो, desensitization, sensitization, aversion therapy and flooding, right. I hope आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। एक्सप्लेन डायडेटिक डेवलपमेंट psychotherapy, ये क्वेश्चन भी आपसे बहुत बार पूछा गया हुआ है। Discuss the counselling process of the Roger Client. Roger Client centre therapy क्या है? बिल्कुल ये आप कह सकते हैं एक पार्ट है किसका, सीबीटी का, राइट। इसी से ही आपके पार्ट सीबीटी, अगर मैं बात करूं कहीं पर भी आप थेरेपीज कर रहे होते हैं, सीबीटी आपकी 95% हर जगह रिलायबल रहती है। It's like common process कि किसी भी चीज़ को हम अगर एक्सप्लेन भी कर रहे हैं या नोन करने की कोशिश कर रहे हैं कि इसको क्या इशू है, सबसे पहले आप कहाँ जाएंगे, सीबीटी पे ही जाएंगे। Okay, differentiate between the cognitive behaviour therapy and the behaviour therapy. देखिए इस तरीके से क्वेश्चन भी आपसे कई बार पूछे गए हैं। बिहेवियर थेरेपी और बिहेवियर थेरेपी, सीबीटी और बिहेवियर थेरेपी के बीच में बता दीजिए, थेरेपेटिक प्रोसेस और थेरेपेटिक प्रिंसिपल के बारे में बता दीजिए, psychotherapy और psychodiagnostics के बारे में बता दीजिए। इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे बहुत बार पूछे गए हैं डिफरेंशिएट बिटवीन में, right. Define group psychotherapy and explain its therapeutic principle, what is narrative psychotherapy, what is multi modal therapy. ये इस तरीके से क्वेश्चन आपसे काफी पूछे गए हैं। 6 मार्क्स में थोड़े हमने ज्यादा लिए हैं, राइट। देखिए क्वेश्चन नंबर 4 में Wiseman 4 stage of the dying, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। It may possible that they will not ask you और they can ask you, right, you don't know examiner का, ये मेरे अपने आपकी तरफ से हैं, लेकिन इन क्वेश्चंस को आप जरूर करके जाएं। डिफाइन टर्मिनल इलनेस, इलनेस के ऊपर एक क्वेश्चन जरूर पूछा गया हुआ है। Describe the goal therapy of the dying person. अब देखिए टर्मिनल इलनेस में उन्होंने क्या कर दिया, टर्मिनल इलनेस में उन्होंने कह दिया कि चिल्ड्रन के लिए एज ग्रुप में बताइए, या फिर उनसे आपसे कह दिया है कि ओल्ड एज में बताइए, या फिर अडल्टहुड में बताइए। यानी कि उसने क्या कर दिया है, उसने सिर्फ और सिर्फ एज का डिफरेंस कर दिया, बाकी टर्मिनल इलनेस तो सेम रहा है, राइट। तो base upon your age of that particular question आपको उसके अकॉर्डिंग आंसर लिखना होगा। Discuss psychotherapy for the cancer patient. देखिए कैंसर पेशेंट में ये दो बार आया है, लेकिन मैंने इसको इसलिए लिखा है क्योंकि देखिए ये बीमारी काफ़ी ज़्यादा है। अगर हम बात करें एड्स की या फिर कैंसर की, तो ये काफ़ी लाइफ थ्रेटनिंग आपकी डिसीज होती है, तो मेरे को लगा कि आप लोगों को इसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। Discuss psychotherapeutic principle of the group psychotherapy. Group psychotherapy के थेरेपेटिक प्रिंसिपल बताइए। Common feature of the short term therapy, right. Short term therapy I hope आपको पता होती होगी, नॉट होती, पता होगी कि क्या होती है, राइट।
Section C में देख लेते हैं, these are the last section, goals of the multi modal therapy, जो कि आपको हमने बताया था, existence therapy, family therapy, projection identification, psychic determinism, reminiscence therapy, negative punishment, right. ये क्वेश्चन आपका यहाँ से यूजीसी में पूछा गया हुआ है, नेगेटिव और पॉजिटिव पनिशमेंट, और इससे रीइंफोर्समेंट से भी पूछ लिया जाता है, what do mean by the reinforcement, इसके भी दो पॉइंट होते हैं आपके, पॉजिटिव और नेगेटिव, राइट। ये मैंने वीडियो बना रखी है, यूजीसी नेट में आपको मिल जाएगी, आपको देखना चाहो तो वहां से देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मैं बात करूं आपका transference and the counter transference, ये काउंसलिंग में भी बहुत ज्यादा पूछा गया हुआ है। Devil advocate and the reframing, this is the new cowboy, ये भी बहुत अच्छा आपका क्वेश्चन है। Crisis intervention, empathy and computers cognitive behaviour therapy, सारे क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अराउंड 30 क्वेश्चन है, I hope आप इनको करके जाएं और पेपर अच्छा सा जाए। Wish you very good luck. और अभी तक वीडियो में बने रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि फ्यूचर में आपको वीडियो सबसे अच्छी मिलती रहे। Thank you for staying so long.